और पटना उच्च न्यायालय के लिए आज का दिन बेहद महत्वपूर्ण है। हाई कोर्ट को नवनिर्मित शताब्दी भवन मिलने वाला है, जिसका उद्घाटन chief justice of India Sharad Arvind Bobde करेंगे।
अपने शुरुआती दौर में Patna high court Orissa और झारखंड का संयुक्त हाई
कार्यक्रम में शामिल सीएम nitish kumar भी होंगे और ये तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं, सीधी तस्वीरें आप देख रहे हैं।
भी ऊपर
आज हाई कोर्ट के शताब्दी भवन का उद्घाटन है। एक बेहद ही महत्वपूर्ण दिन है आज बिहार के लिए, क्योंकि बिहार में आज हाई कोर्ट को एक नया भवन मिलने जा रहा है। शताब्दी भवन का उद्घाटन चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया करने वाले हैं। इस दौरान केंद्रीय मंत्री रविशंकर प्रसाद भी मौजूद रहेंगे। मुख्यमंत्री nitish kumar भी इस कार्यक्रम में शामिल हो रहे हैं। मुख्यमंत्री nitish kumar ने इसकी आधारशिला रखी थी, जिसका आज उद्घाटन होने वाला है।
न्यायाधीश
सीजेआई अरविंद बोबडे आज इसका उद्घाटन करने वाले हैं। तो सीधी तस्वीरें हम इस वक्त आपको दिखा रहे हैं उद्घाटन समारोह की, जहां पर आप देख सकते हैं कई गणमान्य लोग पहुंच चुके हैं।
कई सारे
सोशल डिस्टेंसिंग का ख्याल यहां पर रखा गया है और कई अधिवक्ता, कई जज, कई न्यायाधीश इस कार्यक्रम में शामिल होंगे।
हैं। साथ में है पटना उच्च न्यायालय के।
कई मंत्री भी इसमें शामिल हो रहे हैं, जिसमें केंद्रीय मंत्री रविशंकर प्रसाद भी हैं। मुख्यमंत्री nitish kumar ने इस भवन की आधारशिला रखी थी और आज इस भवन का उद्घाटन होना है। हाई कोर्ट के शताब्दी भवन का उद्घाटन होगा और इसके साथ ही हाई कोर्ट को एक नया भवन मिलेगा। तो पटना उच्च न्यायालय के लिए आज का दिन काफी अहम कहा जा सकता है। आज Patna High Court को शताब्दी भवन मिल जाएगा और ये शताब्दी भवन हाई कोर्ट के पुराने भवन के बगल में बनाया गया है, जिसमें दो लाइब्रेरी और अत्याधुनिक सुविधाएं मौजूद हैं। और नए भवन से जाहिर सी बात है कि हाईकोर्ट का बुनियादी ढांचा बेहतर होगा। 203 करोड़ के लागत से इस भवन को तैयार किया गया है। हाईकोर्ट का पुराना भवन है, उसके बगल में इस नए भवन को बनाया गया है, जिसमें 43 कोर्ट रूम, सत्तावन चैम्बर्स भी हैं। तो तस्वीरें आप देख सकते हैं। अब से थोड़ी देर बाद ही इसका उद्घाटन चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया करेंगे और जाहिर सी बात है कि इस भवन के मिलने के बाद से बुनियादी ढांचा हाईकोर्ट का और मजबूत होगा और बेहतर होगा। nitish kumar ने इस भवन की आधारशिला रखी थी और अब इस भवन का उद्घाटन आज चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया करने वाले हैं। अब से थोड़ी देर बाद इस भवन का उद्घाटन होगा, जिसमें केंद्रीय मंत्री रविशंकर प्रसाद मौजूद रहेंगे और साथ ही मुख्यमंत्री nitish kumar भी इस भवन के उद्घाटन समारोह में शामिल होंगे।
तो आपको बता दें कि 203 करोड़ की लागत से इस भवन को तैयार किया गया है और इसमें 43 कोर्ट रूम, संतावन चैम्बर्स हैं, दो लाइब्रेरी भी इस भवन में है और साथ ही सभी अत्याधुनिक सुविधाएं मौजूद हैं। और इसका उद्घाटन अब से थोड़ी देर बाद होगा। चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया इसके उद्घाटन के लिए समारोह स्थल पर पहुंच चुके हैं, उद्घाटन स्थल पर पहुंच चुके हैं और अब से थोड़ी देर बाद इस भवन का उद्घाटन किया जाएगा। और इसके साथ ही हाई कोर्ट को नया भवन मिलेगा। पटना उच्च न्यायालय के लिए एक ऐतिहासिक दिन इसे कहा जा सकता है। तमाम तैयारियां हैं, सीजेआई पहुंच चुके हैं, मुख्यमंत्री nitish kumar भी इस समारोह में शामिल हो रहे हैं। इस उद्घाटन समारोह में केंद्रीय मंत्री रविशंकर प्रसाद भी शामिल होंगे, साथ ही कई और मंत्री, कई गणमान्य लोग भी इस समारोह में शामिल होंगे। तमाम अधिवक्ता जो हैं वो शामिल होंगे। जाहिर सी बात है कि उनको इस भवन में काम करना है और जो सुविधाएं हैं वो बेहतर होंगी, फायदा लोगों को मिलेगा, फायदा वकीलों को होगा। 203 करोड़ की लागत से इस भवन को तैयार किया गया है। तमाम अत्याधुनिक सुविधाओं से लैस होगा ये भवन। सीजेआई अरविंद बोबडे पहुंच चुके हैं इसके उद्घाटन के लिए और इसके साथ ही पुराने भवन के बगल में बना हुआ ये भवन अब पटना उच्च न्यायालय के साथ जुड़ जाएगा। शुरू में इसकी अनुमानित जो राशि थी वो 116 करोड़ की थी, लेकिन 203 करोड़ के आसपास इस भवन को बनाने में लागत आई। तो शताब्दी भवन की खासियत हम आपको बता दें, दो साल में इसका निर्माण कार्य होना था, 116 करोड़ की अनुमानित लागत आनी थी, लेकिन 203 करोड़ की लागत से यह भवन तैयार हुआ। और हमारे साथ अमित जुड़े हुए हैं। अमित, अब से थोड़ी देर बाद पटना उच्च न्यायालय को एक नया भवन, अत्याधुनिक सुविधाओं से लैस भवन मिल जाएगा। क्या कुछ तैयारियां हैं और कितने देर में इसका उद्घाटन होना है?
देखिए अलीम, ये तैयारी जो है वो मुकम्मल कर ली गई है। ये कार्यक्रम जो है, उद्घाटन समारोह जो है वो बारह बज के तीस मिनट पे आयोजित है और इसके लिए जो है चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया वो patna high court में पहुंच चुके हैं। उनके अलावा मुख्यमंत्री भी आ गए हैं, केंद्रीय विधि मंत्री जो है रविशंकर वो भी पहुंचे हैं। उनके अलावा लोगों के अलावा अगर बात करें तो पटना उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश, तमाम न्यायाधीश के अलावा जो व्यवहार न्यायालय के भी जो न्यायाधीश है वो भी पहुंचे हैं। उनके अलावा अगर हम बात करें सुप्रीम कोर्ट के कई जज जो है वो आए हुए हैं। इनके इन सब के अलावा मेनन मिश्रा जो है वो भी आए हुए हैं। तो कह सकते हैं कि बस अब इंतजार है उस पल का कि जैसे ही घड़ी की सुई जो है वो साढ़े बारह पर जाती है, चूंकि निर्धारित समय जो है वो साढ़े बारह बजे का रखा गया दिन का, तो उसके साथ ही जो है ये कार्यक्रम जो उद्घाटन जो है वो किया जाएगा। और नए विस्तारित भवन जो है पटना उच्च न्यायालय का जो शताब्दी भवन जो है वो पटना उच्च न्यायालय जो है उसको सुपुर्द किया जाएगा। सबसे खास और सबसे अहम बात कि लगातार जो है कोर्ट पटना उच्च न्यायालय में जो जजेस हैं उनकी संख्या जो है वो बढ़ाई जाए, उसकी भी मांग करती रही गई है राज्य सरकार के द्वारा, तो उस पर भी आज यहाँ बात हो सकती है। दूसरी जो बड़ी बात है कि जो कोर्ट प्रमाइसेस जो है वो कम पड़ रहा था। कई ऐसे जज थे जिन्हें कोर्ट रूम जो है उसमें कमी देखने को मिल रही थी, जिसे इस विस्तारित भवन में जो शताब्दी भवन है इसके निर्माण के बाद वो समस्या दूर होगी। वकीलों के लिए भी बैठने के लिए जो मुकम्मल जगह जो है वो मुहैया करा दी गई है। जो पीपी है उन्हें भी मुहैया करा दी गई है। और आज जो है वो विस्तारित भवन शताब्दी भवन जो है वो पटना उच्च न्यायालय को सुपुर्द किया जाएगा चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया की तरफ से।
तो ये अमित, तस्वीरें हम लगातार अपने दर्शकों को दिखा रहे हैं और nitish kumar भी पहुंच चुके हैं। इस भवन की आधारशिला nitish kumar ने रखी थी और आज इस भवन का उद्घाटन होना है
nitish kumar मुख्यमंत्री बिहार समारोह स्थल पर जाते हुए।
और उद्घाटन समारोह में शरीक होने के लिए nitish kumar इस वक्त पहुंचे हुए हैं। तस्वीरें हम आपको लगातार दिखा रहे हैं। चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया पहुंचे, nitish kumar पहुंच चुके हैं। केंद्रीय मंत्री रविशंकर प्रसाद भी इस उद्घाटन समारोह में शामिल होने के लिए पहुंच रहे हैं। तो ये तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं। एक नया भवन पटना उच्च न्यायालय को मिलने जा रहा है। पटना उच्च न्यायालय के पुराने भवन के बगल में इस भवन को बनाया गया है और कई अत्याधुनिक सुविधाओं से लैस है। हमारे साथ अमित लगातार जुड़े हुए हैं। अमित, मुख्यमंत्री nitish kumar भी पहुंच चुके हैं, तमाम अधिवक्ता।